आज मैं बना रही हूँ चटपटी, चटाकेदार और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सफ़ेद मटर की चाट, जो खाने में बहुत यम्मी होती ही है, साथ ही साथ हेल्दी भी होती है और बड़ों से लेके बच्चों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने लगभग 300 ग्राम सफ़ेद मटर ली है और इसे मैं रात भर सोख होने के लिए रखूँगी। आप इसे लगभग सात से आठ घंटों तक सोख होने के लिए ज़रूर रखें, जिससे कि ये अच्छे से फूल जाए और जब इसे हम कुकर में गलाएं तो बहुत अच्छे से ये गल जाए। तो इसे मैं रात भर सोख होने के लिए रख रही हूँ। फिर नेक्स्ट डे मैं इसे चेक कर रही हूँ। देखिए नेक्स्ट मॉर्निंग इसे मैं चेक कर रही हूँ, मटर अच्छे से फूल चुकी है, बहुत अच्छे से फूल गई है मटर। अब इसे मैं दो तीन बार वॉश करूँगी और इसे अच्छे से चेक कर लूँगी कि कोई मटर ख़राब तो नहीं है या इसमें कुछ गंदगी तो नहीं है। मटर को अच्छे से चेक करने के बाद अब इसे हम प्रेशर कुकर में गलने के लिए रखेंगे और चार से पाँच सीटी आने तक इसको पकाएंगे। तो मैंने प्रेशर कुकर में मटर डाल दी है और अब इसमें मैं डालूंगी पानी, और पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस मटर कवर हो जाए इतना ही पानी डालना है। और इसमें ऐड करेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। जितनी हमारी मटर है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें नमक अभी डाल देते हैं, जिससे कि हमारी मटर भी अच्छे से गल जाएगी। और फ्रेंड्स चार से पाँच सीटी आ चुकी हैं और हमारी मटर गल के तैयार हो गई होगी। तो देखिए मैं कुकर का लिड खोल रही हूँ और चेक करते हैं हमारी मटर गल गई है कि नहीं। तो अरे वाह, मटर अच्छे से गल गई है और इतना ही हमें गलाना है, ना इससे कम कि दाने खड़े खड़े भी ना रहें और बहुत ज़्यादा घुल भी ना जाएं। परफेक्ट गली है हमारी मटर। तो चलिए अब करते हैं हम प्लेटिंग। प्लेट ले ली है मैंने और इसमें मैं डालूँगी पहले जो हमने मटर तैयार करी है गला के, उसको हम प्लेट में डाल देंगे। और देखिए कितनी बढ़िया ये नाश्ता बनता है, बहुत ही पसंद आता है सबको। हेल्दी तो होता ही है क्योंकि इसमें तेल वगैरह नहीं यूज़ करते हैं हम और ना ही बहुत ज़्यादा मसाले, तो ये हेल्दी भी होता है और बहुत ही झटपट बन जाता है। मटर डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी लाल मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रही हैं तो लाल मिर्च ना डालें, थोड़ा सा अवॉइड करें। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चॉप्ड अनियन और हरी मिर्च। नमक तो हम पहले ही डाल चुके हैं तो इसलिए अब नमक नहीं मिलाएंगे। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इमली सॉस। आप चाहें तो इसमें धनिया टमाटर की चटनी या जो हम इमली की सोट घर पे बनाते हैं वो भी डाल सकते हैं। तो जल देखिए फ्रेंड्स, झटपट बन गई है ना हमारी मटर की चाट। कैसी लगी आप रेसिपी? ज़रा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।